Happy birthday to you.
नमस्कार, श्री कृष्णा श्री राधे। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह अपने एस्ट्रो फ्रेंड के साथ। और अब हम आपको बताएंगे आज पैदा हुए लोग, दिनांक 12 अगस्त को पैदा हुए लोगों के लिए पूरे वर्ष की भविष्यवाणी। पूरा साल आपका कैसा बीतेगा ये आप हमारे साथ जानते हैं। सूर्य बुध राहु एक साथ कर्क राशि में, चंद्रमा सिंहस्थ, शुक्र कन्या में, बृहस्पति तुला में, शनि धनु में, मंगल केतु मकर राशि में। केतु की दशा है क्योंकि नक्षत्र था मघा द्वितीय चरण। शिक्षा, व्यापार, प्राइवेट नौकरी, सरकारी नौकरी, सारी जानकारियां, विवाह, प्रेम, स्वास्थ्य, सब कुछ बताते हैं। पहले तो बधाई ले लीजिए, ताली नहीं बजाया। Happy birthday to you, बहुत बहुत शुभकामनाएं, खूब प्यार, खूब दुलार, खूब आशीर्वाद, ईश्वर से प्रार्थना। शिक्षा का मामला जबरदस्त है, अच्छा है। रिस्क लेंगे पास हो जाएंगे। शिक्षा में चेंज करेंगे अच्छा हो जाएगा। धन की चिंता अपने आप दूर हो जाएगी अगर शिक्षा में धन से रुकावट आ रही थी। सितंबर से फरवरी तक का समय शिक्षा के लिए ऐतिहासिक रहेगा। इस बीच जितने भी एग्जाम देंगे, जितनी भी पढ़ाई करेंगे, सब कुछ पॉजिटिव होगा। व्यापार, अगर आप अपना व्यापार कर रहे थे तो आपके लिए समय बेहद अनुकूल है। अक्टूबर नवंबर में आप रिस्क ले सकते हैं। दिसंबर जनवरी आपके लिए बम बम जाएगा। फरवरी मार्च में साझा टूट जाएगा। अप्रैल मई में लोन पास हो जाएगा। मतलब स्थितियां ठीक ठाक जाएंगी। विदेश से नौकरी अगर व्यापार के लिए विचार किए थे तो भी समय चल रहा है। प्राइवेट नौकरी वालों के लिए शुरुआती माह थोड़ा सा गड़बड़ है, तो जहां हैं वहीं शांत होकर चुप मारे पड़े रहिए। अभी स्विचिंग की जरूरत नहीं है। अगर स्विच करेंगे तो स्थिति गड़बड़ हो जाएगी।
सरकारी नौकरी, प्रमोशन भी होगा, स्थानांतरण के भी संकेत हैं। अक्टूबर नवंबर में बॉस के साथ नोकझोंक हो तो अवॉइड करिएगा अगर प्रमोशन चाहिए, उलझिएगा मत गवर्नमेंट जॉब वाले अगर आप 12 अगस्त को पैदा हुए हैं। हाँ, सरकारी टूर पर घूमने टहलने का कार्यक्रम होगा, धन का लाभ भी दिख रहा है। नवंबर दिसंबर महीने में मनचाहा स्थानांतरण का भी संकेत है, खर्च मत करिएगा, अपने आप हो जाएगा। मार्च अप्रैल तक आते आते थोड़ा सा कर्ज वर्ज की स्थिति चली जाएगी। संपत्ति का लाभ सरकारी नौकरी वालों को मिल जाएगा। अगर आप 12 अगस्त को पैदा हुए हैं तो अब हम आपकी मैरिड लाइफ के बारे में बता देते हैं। देखिए, आपके दाम्पत्य जीवन में मंगल के उच्चस्थ होने के कारण बहुत लड़ाई झगड़े की स्थिति बन रही है। सोच विचार करके भी अगर आप कुछ करते हैं तो उसमें भी कुछ न कुछ उठापटक बनी रहेगी। हो सकता है कि अलग होने की नौबत आ जाए या कुछ दिन आप अलग रहें। ये समय आएगा 28 अक्टूबर के बाद से, ध्यान दीजिएगा, बहुत ध्यान देना है। अच्छा, आगे बढ़ें तो देख लेते हैं ऐसे लोगों के लिए जो अभी लव लाइफ जी रहे हैं। तो प्रेमी जीवन वालों के लिए स्थिति बहुत अच्छी है, शादी की चर्चा कर सकते हैं। नवंबर महीने में आपका संबंध गहरा होगा और आपकी शादी तय हो सकती है। एक और चर्चा हम कर देते हैं, धन के मामले में आज चिंता ना करिएगा। लव लाइफ की वजह से धन और धन की वजह से लव लाइफ प्रभावित नहीं होगा। कुछ होते हैं आजकल, कलिकाल है, कलयुग में है, तो जेब पॉकेट कैसे रखोगे, क्या रखोगे, ये सब। स्वास्थ्य, गैस और पेट की दिक्कत, हार्ट की प्रॉब्लम, डायबिटीज़, ये बढ़ेगा। ब्रेन न्यूरो प्रॉब्लम होगा तो वो भी बढ़ सकता है, तो इन दोनों पे आपको ध्यान देना होगा। उपाय है किसी विधवा को कुछ खाने की वस्तु और धन का वस्त्र का दान कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर आज आपके शादी की सालगिरह है तो 3 बच्चों की शिक्षा में मदद करें और साथ ही 3 नीम के पौधे कहीं लगा दीजिएगा। बस इतना सा काम करिए और फिर शुभता ही शुभता, दिव्यता ही दिव्यता। बहुत शुक्रिया, धन्यवाद हमें इतना प्यार देने के लिए। इस कार्यक्रम को पूरे वर्ष किसी को भी साझा कर सकते हैं, किसी के भी साथ शेयर कर सकते हैं, शुभता बनी रहेगी। नमस्कार, श्री राधे।
के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, आप जो अलार्म बटन है उसको आप दबाइए और जितना हो सके वीडियो को शेयर करना ना भूलिए।